मैटरनिटी लीव नौ महीने की हुई तो क्या होगा? भारत ही नहीं, पूरी दुनिया में लेबर मार्केट में भेदभाव होता है। महिलाओं से इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि क्या आप बच्चे पैदा करना चाहती हैं, फिर की देखभाल कौन करेगा। पिछले दिनों नीति आयोग के सदस्य डॉ. वीके पॉल ने सुझाव दिया कि सरकारी और को मैटरनिटी लीव की अवधि छह महीने से बढ़ाकर नौ महीने करने पर विचार करना चाहिए। इसके पीछे ये भी समझ हो सकती है कि छह महीने तो संतान को ब्रेस्ट फीडिंग करानी होती है, जिसके लिए डॉक्टर भी कहते हैं। फिर बच्चा पैदा होने के पहले गर्भावस्था के आखिरी तीन महीने में अगर महिला को थोड़ा रेस्ट मिल पाए तो वह निजी संस्थानों ज़्यादा स्वस्थ रह सकेगी। नौकरी पर असर दुनिया भर में महिलाओं के रोजगार में मैटरनिटी लीव एक महत्वपूर्ण चीज़ मानी जाती है। भारत में बहुत सालों से समस्या है कि महिलाएं नौकरी में कम दिखती हैं, उसमें थोड़ी बढ़ोतरी हो रही है, लेकिन बाकी देशों की तुलना में यह अभी भी बहुत कम है। वैसे मैटरनिटी लीव से जुड़ी एक जरूरी चिंता यह भी है कि इसके चलते कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि कंपनियां महिलाओं को नौकरी देने से ही हिचकिचाने लगें। इसके बारे में सोचना भी जरूरी है। आज हमारे देश में जो कामकाजी महिलाएं हैं, जिन्हें मैटरनिटी लीव मिलती है, उनमें से अधिकतर बहुत छोटी और ऐसी कंपनियों में काम करती हैं, जहां ज़्यादातर एम्प्लॉइज महिलाएं होती हैं। ऐसी कंपनियां स्मॉल या मीडियम स्केल इंडस्ट्रीज होती हैं, जो महिलाओं की छः महीने की भी मैटरनिटी लीव अफोर्ड नहीं कर पा रही हैं। ऐसे में ये भी सोचना पड़ेगा कि ऐसी इंडस्ट्रीज को किस तरह से सपोर्ट भी किया जाए। एक ऐसा प्रपोजल रहा है कि सारी बड़ी कंपनियों से टैक्स कलेक्ट किया जाए और फिर जहां महिलाएं ज़्यादा काम कर रही हैं, उन कंपनियों को सब्सिडी दी जाए, सुनिश्चित करनी चाहिए। हो सके तो बुजुर्गों के लिए भी। ये बिल्कुल सही चीज़ है। 2017 में हुए कानून संशोधन में भी यह था कि कोई भी एस्टेब्लिशमेंट जहां 50 से ज़्यादा लोग काम करते हैं, वहां पर क्रेच खुलना चाहिए। लेकिन हम देख रहे हैं कि ऐसा बहुत ज़्यादा नहीं हुआ है। जैसे जैसे हमारी जनसंख्या कम हो रही है और लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ रही है, ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। जितनी भी प्राइवेट कंपनियां हैं, वे भी इसमें अपना रोल प्ले करें। मैं तो कहूंगी कि क्रेच वहां भी होने चाहिए जहां पुरुष ज़्यादा काम करते हैं। बच्चे माँ और बाप दोनों की जिम्मेदारी है। सबकी जिम्मेदारी हमें समझने की ज़रूरत है कि जब महिला बच्चा पैदा करती है तो वह सिर्फ एक महिला की जिम्मेदारी नहीं है। जो बच्चा पैदा हो रहा है उससे हमारा देश ये भी जानना जरूरी है कि भारत के लेबर संपन्न बन रहा है। इसमें सबको सहयोग कॉमन सून जैसे महिलाएं ज़्यादा पढ़ लिख रही हैं, कंपनियों को समझ आ रहा है कि एम्प्लॉइज में विविधता कंपनी के लिए फोर्स में जो महिलाएं हैं उनमें सिर्फ पाँच प्रतिशत ही ऐसी हैं जो मैटरनिटी एक्ट के अंतर्गत आती करने की ज़रूरत है। कंपनियों को भी समझने की ज़रूरत है कि यह उनकी समाज के प्रति भारत ही नहीं, पूरी दुनिया में लेबर मार्केट डिस्क्रिमिनेशन होता है। महिलाओं से है। अधिकतर महिलाएं असंगठित क्षेत्र में हैं। जिम्मेदारी है कि उनके यहाँ काम करने वाली इंटरव्यू में भी पूछा जाता है कि क्या जैसे खेतों में, सब्जी बेचने में या कंस्ट्रक्शन महिलाएं जब बच्चा पैदा करती हैं तो उन्हें अब बच्चे पैदा करना चाहती हैं, उनकी जैसे कामकाज में उनके लिए तो कोई छठी रियायत दी जाए। और अगर कंपनियां छोटी देखभाल कौन करेगा? फिर कंपनियां हाँ नहीं है, छः महीने भी नहीं, मैं जवाब देने वाली महिलाओं को काम क्रेच भी जरूरी। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर पड़ेगी पर नहीं रखती है तो सरकार को भी उनकी मदद करनी। लेखिका डॉक्टर अंबेडकर यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। वीके पॉल ने यह सुझाव भी दिया है कि प्राइवेट सेक्टर में बच्चों के लिए क्रेच की व्यवस्था, लेकिन ये भी देखा जा रहा है कि जैसे।